Hello students, welcome to our channel Focus Classes. जैसा कि आप जानते हो, मेरा नाम शिवानी पचौरी है और मैं आपको बायोलॉजी पढ़ा रही हूँ Class 9th की, जिसमें फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो चुका है आपका, जो था फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ। और सेकंड मैंने स्टार्ट किया है, इसके भी एक क्लास हुई है टिश्यू। टिश्यू का मैंने अभी एक क्लास ली थी आपकी, जिसमें मैंने Introduction दिया था कि Tissues होता क्या है। तो मैंने आपको टिश्यू के बारे में बताया था। थोड़ा सा रिकॉल करते हैं पहले की क्लास को। टिश्यू होता क्या है? ग्रुप ऑफ सेल्स। बहुत सारे सेल्स के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं? टिश्यू बोलते हैं। और टिश्यू के ग्रुप को हम आगे आगे चलकर बोलते हैं और ऑर्गन। ठीक है, अब इसी तरह से टिश्यू। अब टिश्यू के टाइप क्या होते हैं, मैंने आपको Introduction पूरा दे दिया था। अब आज हम बता बताएंगे इसके बारे में, टिश्यू के टाइप क्या हैं, कितने तरह के टिश्यू होते हैं और उनका फंक्शन क्या है। तो फर्स्ट प्लांट टिश्यू, हमें पढ़ने हैं प्लांट टिश्यू। प्लांट टिश्यू में फर्स्ट आता है Meristemetic Tissues, एक होता है आपका Meristemetic Tissues एंड सेकंड होता है आपका परमानेंट टिश्यू। फर्स्ट जो टिश्यू है इसका नाम है Meristemetic Tissues एंड सेकंड है आपका परमानेंट टिश्यू। ओके, तो फर्स्ट Meristemetic Tissues जो होता है वो तीन तरह का होता है, इसके अंदर तीन टाइप्स होते हैं। Meristemetic tissues are three types, that apical meristem, second है आपका लेटरल मेरिस्टम, थर्ड है आपका Intercalary meristem. फर्स्ट क्या है? Apical Mristem, सेकंड है लेटरल मेरिस्टम, थर्ड है Intercalary meristem. तो सेकंड आता है परमानेंट टिश्यू। परमानेंट टिश्यू जो होता है वो दो तरह का होता है, simple permanent tissue and second होता है complex permanent tissue. Simple permanent tissue and second होता है इसमें complex permanent tissue. Simple permanent tissue भी तीन तरह का होता है। फर्स्ट होता है इसमें पेरेन्काइमा, सेकंड होता है कॉलेनकाइमा, थर्ड होता है स्क्लेरेन्काइमा। फर्स्ट होता है पेरेन्काइमा, सेकंड होता है कॉलेनकाइमा एंड थर्ड होता है स्क्लेरेन्काइमा। सेकंड आता है आपका इसमें कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू। फर्स्ट था सिंपल, सेकंड है कॉम्प्लेक्स। तो कॉम्प्लेक्स में आता है आपका फ्लोएम एंड सेकंड होता है जाइलम, फ्लोएम एंड जाइलम। अब इसके बाद हम एक एक करके सारे Tissues को स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट था आपका Meristemetic Tissues, तो Meristemetic Tissues पढ़ेंगे और उसके बाद हम परमानेंट टिश्यू पढ़ेंगे। तो अब स्टार्ट करते हैं Meristemetic Tissues होता क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल कि Meristemetic Tissues जो होते हैं उनको क्या कहते हैं। One minute. Meristematic tissue also called as dividing tissue.
और ग्रोइंग टिश्यू। ये जो Meristemetic Tissues होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं? डिवाइडिंग टिश्यू या फिर इनको बोलते हैं हम ग्रोइंग टिश्यू। इसका मतलब क्या है? ये जो Tissues होते हैं वो डिवाइड करते रहते हैं और इनकी वजह से बॉडी में या फिर प्लांट्स में ग्रोथ होती है, इसलिए इनको बोलते हैं हम डिवाइडिंग टिश्यू या फिर इसको बोलते हैं हम ग्रोइंग टिश्यू। जो चीज़ डिवाइड करेगी, अगर कोई एक सेल है, ठीक है, जैसे कि सेल है या फिर हम इसको टिश्यू, जैसे ये आप टिश्यू मान लो, ठीक है, टिश्यू क्या था? Group of cells is known as tissue. तो ये टिश्यू है आपका, अगर ये टिश्यू डिवाइड होगा, डिवाइड होने के बाद इनके अंदर और सारे डिविजन्स होंगे। डिवाइड होने के बाद अगर ये डिवाइड होता है तो और क्या बनेंगे? और Tissues बन जाएंगे, और जो और Tissues बनेंगे तो इससे क्या है, सेल में या फिर बॉडी में क्या होगा? ग्रोथ होगी। इसलिए हम इसको बोलेंगे dividing tissue and growing tissue. Second point है इसका सेल्स ऑफ Meristemetic Tissues और ग्रोइंग टिश्यू। किसकी सेल्स? Meristemetic Tissues की या फिर ग्रोइंग टिश्यू की, एक ही नाम है दोनों। हैव द पोटेंशियल, इनके पास पोटेंशियल होती है, कैपेसिटी होती है क्या करने की? To divide continuously. Cells of meristematic tissue और growing tissue have the potential to divide continuously. इसका मतलब क्या है, ये जो Tissues होते हैं ये कॉन्टिन्यूसली क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, जिसकी वजह से उस सेल में या फिर उस टिश्यू में ग्रोथ होती जाती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है cells of meristematic tissue. Cells of meristematic tissue are similar in structure. ये जो Tissues होते हैं इनके स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, सिमिलर होते हैं। एंड हैव, इनके स्ट्रक्चर कैसे हैं, similar in structure and have the thin cellulosic wall. इनके जो स्ट्रक्चर होते हैं वो कैसे होते हैं, सिमिलर होते हैं। और इनकी जो वॉल होती है, जो दीवार होती है, उस वो कैसी होती है, सेलुलोसिक होती है। इसका मतलब सेलुलोज की बनी हुई होती है, क्योंकि हम किसके पढ़ रहे हैं, प्लांट्स के पढ़ रहे हैं, प्लांट्स में सेलुलोज प्रेजेंट होती है। तो ये जो Tissues हैं इनकी वॉल जो होती है एज लाइक, लाइक ये आ, क्या है, Meristemetic Tissues है। तो जो Meristemetic Tissues है ये, इनके ऊपर जो ये वॉल होगी ये किसकी बनी होगी, सेलुलोज की। सेलुलोज की कैसी होगी, थिन या थिक, ये होगी थिन, पतली सी लेयर होगी। नेक्स्ट पॉइंट है cells are arranged without any inter intercellular space between them. इसका मतलब क्या है, इनके बीच में कोई स्पेस प्रेजेंट नहीं होगा। सेल्स आर अरेंज, जो ये सेल्स अरेंज होंगी, टिश्यू क्या है, सेल्स हैं, ठीक है, सेल्स के ग्रुप को ही हम टिश्यू बोल रहे हैं। तो इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया ये एक सेल है, ये टिश्यू है, तो ये टिश्यू किससे बना है, सेल से बना हुआ है। अभी जब सेल से बना है, एक सेल दूसरी सेल से चिपकी हुई है, लेकिन इनके बीच में स्पेस प्रेजेंट नहीं होगा। इसे क्या बोलेंगे? अगर स्पेस प्रेजेंट होगा एक सेल से दूसरे सेल के बीच में तो उसे बोलेंगे हम इंटर सेलुलर स्पेस। अब इसमें हमारा ये स्पेस प्रेजेंट नहीं है तो हम इसमें बोलेंगे नॉट इंटरसेलुलर स्पेस, मतलब कि एब्सेंट है। प्रेजेंट कैसे होगा? अगर इस तरह की सेल है तो देखो इसमें आपको स्पेस दिखाई दे रहा है, ये रहा स्पेस, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये काफ़ी सारा इसमें स्पेस प्रेजेंट है। ये इंटरसेलुलर, इंटरसेलुलर का मतलब है एक सेल का दूसरे सेल के बीच में स्पेस का प्रेजेंट होना, उसे बोलेंगे इंटरसेलुलर। जैसे कि आप नाम से ही समझ में आ रहा है, इंटर यानी कि अंदर और सेलुलर यानी कि सेल्स के बीच में। Okay, cells are arranged without, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका याद रखना है। Cells are arranged without any intercellular space between them. Next point आता है इसमें ग्रो एंड डिवाइड रिपीटेडली। ये जो Tissues होते हैं वो जैसे कि मैंने आपको बताया, इनका नाम ही था डिवाइडिंग एंड ग्रोइंग Tissues. तो ये जो Tissues होते हैं वो रिपीटेड करके, रिपीट कर करके बार बार क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। So they grow and divide, grow यानी कि ग्रोथ और डिवीजन करेंगे कंटिन्यूसली, बार बार, repeatedly. These cells are metabolically active. ये जो सेल्स हैं मेटाबॉलिकली एक्टिव हैं। ओके, इनका जो मेटाबॉलिज्म है वो एक्टिव है, so they are metabolically active. Next है Tissues कंटेन अनडिफरेंशिएट सेल। ये जो सेल्स हैं, टिश्यू हैं, वो जो सेल्स को कंटेन करते हैं वो अनडिफरेंशिएट टाइप की सेल्स होती हैं, मतलब उनका स्ट्रक्चर एंड फंक्शन डिफ्रेंशिएट हम नहीं कर सकते अलग अलग। तो ये कैसी Tissues हैं, किस टाइप की सेल से बने हुए हैं, अनडिफरेंशिएटेड सेल्स। ओके, सारे पॉइंट समझ में आ गए। फर्स्ट पॉइंट था इसका, ये इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं वो है आपका फर्स्ट एक ये वाला जो आपको याद रखना है। सेकंड आप इसमें याद रखना इनकी जो वॉल होती है वो थिन होती है। थर्ड इसका इंटरसेलुलर स्पेस। ये तीनों पॉइंट जो हैं वो आपको याद रखने हैं। First dividing cells and growing cells या Tissues इनका नाम है। सेकंड ये इनके पास पोटेंशियल होती है ग्रो होती है ग्रोथ करने के लिए या डिवाइड करने की, तो ये डिवाइड होते रहते हैं। ये जो Tissues हैं सिमिलर होते हैं स्ट्रक्चर में, और इनकी जो सेल वॉल होती होती है वो कैसी होती है, थिन होती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है इसमें इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस प्रेजेंट नहीं होता है। अब बाकी के जो पॉइंट्स हैं अभी मैं पहले वो करा देती हूँ आपको। ओके, तो इसके बाद स्टार्ट करते हैं टाइप ऑफ Meristemetic Tissue. अभी मैंने आपको बताया था Meristemetic Tissues क्या होते हैं। अब सेकंड इसका आता है, इसके टाइप्स मैंने बताए थे एपिकल, लेटरल एंड Intercalary. तो फर्स्ट आता है Apical Mristem. Apical Mristem क्या होता है? It is situated at growing tip of stem and root. ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है? स्टेम और रूट की ग्रोइंग टिप पर। इसका मतलब क्या है?
जैसे कि ये कोई लीफ है, सॉरी ये कोई प्लांट है, तो प्लांट के नीचे क्या होगी, ग्रोथ हो, आ, रूट होगी, ऊपर इसकी क्या जा रही है, स्टेम जा रही है। तो स्टेम के यहाँ पर प्रेजेंट होगा टिप पर, या फिर जो रूट्स हैं इसके टिप पर प्रेजेंट होगा, और टिप पर प्रेजेंट होने का की वजह से यहाँ पर इसकी ग्रोथ होगी। तो it is situated at growing tip of stem and root. जो स्टेम का या रूट का पार्ट ग्रोथ कर रहा होगा उसकी टिप पर Apical Mristem प्रेजेंट होंगी। These are also found in apices of leaves. जैसे कि लीफ है तो लीफ की एपिसिस पर भी ये प्रेजेंट होगा। क्या प्रेजेंट होंगे, Apical Mristem, क्योंकि Apical Mristem ये जो टिश्यू पढ़ रहे हैं हम कौन से हैं, Meristemetic Tissues. Meristemetic Tissues सभी कैसे होते हैं, ग्रोइंग टिश्यू या डिवाइडिंग टिश्यू होते हैं। ग्रो का मतलब है वो आगे चल के ग्रोथ करेंगे, तो ये इसी का टाइप है Apical Mristem. तो Apical Mristem उसकी हाइट बढ़ाने में हम ये बोल सकते हैं, या स्टेम हो या लीफ हो, इनकी हाइट बढ़ाने में हेल्प करते हैं। हेल्प इन इलोंगेशन, इलोंगेशन का मतलब क्या है, उसकी हाइट से रिलेटेड है, वर्टिकल रीजन में उसको ग्रोथ करेगा। Which come under primary growth, और ये जो होती है इसको बोलते हैं हम प्राइमरी ग्रोथ। ये जो फर्स्ट टाइम, जैसे कि अगर कोई बच्चा होता है तो बच्चा जब हाइट बढ़ती है उसकी तो वो उसकी प्राइमरी ग्रोथ होती है फर्स्ट जब वो बढ़ रहा होता है। इसी तरह से जो प्लांट है तो प्लांट की स्टेम पर क्या प्रेजेंट है, स्टेम के टिप पर क्या प्रेजेंट है, Apical Mristem. और कहाँ प्रेजेंट है, रूट पर प्रेजेंट है। और कहाँ प्रेजेंट है, लीफ के एपिसिस पर प्रेजेंट है। इसकी वजह से इनमें एक ग्रोथ होगी और उस ग्रोथ को हम बोलेंगे प्राइमरी ग्रोथ। फिर सेकंड आता है आपका लेटरल मेरिस्टम। लेटरल मेरिस्टम कहाँ होता है, occur on side and help on, ये कहाँ प्रेजेंट होगा, ये साइड से प्रेजेंट होगा। जैसे कि अभी मैंने आपको ये बताया, तो ये जो एपिकल था वो हमारा यहाँ प्रेजेंट है। इसके बाद जो ये आएगा लेटरल, लेटरल का मतलब ही आप समझ रहे हो, एक होता है वर्टिकल, एक होता है लेटरल या हॉरिजॉन्टल। तो लेटरल का मतलब वो साइड से प्रेजेंट होगा इस जगह पर, तो इसे बोलेंगे हम लेटरल। ओके, ये क्या करेगा, increasing girth of the stem, ये स्टेम की गर्थ को बढ़ाएगा। इसका मतलब अगर कोई भी चीज़ इस तरह से बढ़ेगी, कैसे, हॉरिजॉन्टली या फिर लेटरल साइड से, तो इसकी गर्थ इंक्रीज करेगी। This is called secondary growth, तो इसे बोलेंगे हम सेकेंडरी ग्रोथ। और जो वर्टिकली बढ़ा उसे हमने क्या बोला, प्राइमरी ग्रोथ। और जो लेटरल या हॉरिजॉन्टल बढ़ेगा उसको बोलेंगे हम सेकेंडरी ग्रोथ। थर्ड आता है इसमें Intercalary meristem. Intercalary meristem कहाँ प्रेजेंट होता है, Located at base of leaves and internodes. ये कहाँ प्रेजेंट है? लीव्स के बेस पर, जैसे ये लीफ है तो उसके बेस पर प्रेजेंट होगा डाउनवर्ड साइड में, या फिर इंटरनोड्स, जैसे कि अगर कोई ये प्लांट है उसकी स्टेम है, यहाँ पे एक नोड्स प्रेजेंट होती है, दूसरी जगह इंटरनोड प्रेजेंट, जैसे ये नोड है तो इनके बीच में इंटरनोड है, तो ये कहाँ प्रेजेंट होगा? Intercalary meristem इंटरनोड्स पे प्रेजेंट होगा और सेकंड लीव्स के बेस पर प्रेजेंट होगा। It also help in growth of leaf. ये क्या करेगा? लीव्स की ग्रोथ बढ़ाएगा एंड इलोंगेशन ऑफ इंटरनोड्स, और क्या करेगा? इंटरनोड्स में इलोंगेशन या फिर उनकी भी हाइट को बढ़ाएगा। तो ये तीनों टाइप समझ में आ गए। एपिकल जो है वो हाइट को बढ़ाएगा एक तरह से, किसके? स्टेम और रूट के और लीव्स के। सेकंड आया, और इसे हम क्या, ये क्या करेगा? इलोंगेशन करेगा। इस जो, ये जो हाइट बढ़ा रहा है या इस तरह की जो ग्रोथ हो रही है इसको बोलते हैं प्राइमरी ग्रोथ। फिर आता है second lateral meristem. Lateral meristem कहाँ प्रेजेंट होगा? लेटरल साइड में प्रेजेंट होगा या फिर साइड से प्रेजेंट होगा। इसकी वजह से क्या होगा? इसकी गर्थ जो होती है वो इंक्रीज करेगी और इस टाइप की जो ग्रोथ होती है इसे बोलते हैं हम सेकेंडरी ग्रोथ। फिर थर्ड आता है आपका Intercalary meristem. Intercalary meristem जो होता है वो लीव्स के बेस पर प्रेजेंट होता है या फिर इंटरनोड्स पर प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से उसमें, उसके इंटरनोड्स में क्या होता है? इलोंगेशन होता है। ओके, अब इसका बचा फंक्शन। तो अब इसके बाद आते हैं इसके फंक्शन। Meristemetic Tissues के फंक्शंस क्या होते हैं? तो फर्स्ट, जैसे कि अभी मैंने इसके टाइप बताए थे तीनों, तो कॉमन चीज़ क्या आई थी? ये ग्रोथ करने में हेल्प करते हैं। तो takes part in growth of the plant, ये क्या करते हैं? प्लांट्स की ग्रोथ करने में हेल्प करते हैं। सेकंड है help in repair of injured cells या फिर Tissues. टिश्यू की या फिर सेल्स, टिश्यू या सेल्स जो इंजर्ड हो जाते हैं किसी वजह से, उनको वापस से रिपेयर करते हैं, उनको ठीक करने के लिए हेल्प करते हैं। थर्ड पॉइंट आता है it is parent tissue from other tissue develop. ये पेरेंट टिश्यू हैं किन के लिए? जो Tissues बाद में डेवलप कर रहे होते हैं वो इन्हीं से डेवलप करते हैं। तो ये क्या हुए? पेरेंट टिश्यू हुए उन Tissues के लिए जो बाद में डेवलप कर रहे हैं। तो फर्स्ट क्या हुआ इसका? ये ग्रोथ ऑफ प्लांट्स में हेल्प करते हैं। सेकंड, ये रिपेयर करते हैं इंजर्ड टिश्यू को या फिर सेल्स को। थर्ड है ये पेरेंट Tissues होते हैं जो Tissues डेवलप कर रहे हैं उनके लिए। एक और पॉइंट जो आप याद रख सकते हैं, अगर कोई भी प्लांट है तो बाइंड की वजह से या किसी भी वजह से वो बेंड कर जाता है, तो उसकी ग्रोथ को अपराइट रखने के लिए, स्ट्रेट रखने के लिए भी ये वाले Tissues हेल्पफुल होते हैं। ये उनको अपराइट ग्रोथ करने के लिए हेल्प करते हैं। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तो आज Meristemetic Tissues कंप्लीट हो गया है। अब कल बचेगा आपका परमानेंट टिश्यू, तो कल परमानेंट टिश्यू करते हैं। Okay, so thank you so much for watching my video and please like, share and subscribe. Thank you.